जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, अनंत चतुर्दशी बहुत ही सर्वार्थ सिद्ध दिन माना जाता है। इस दिन गणेश विसर्जन करते समय अगर आप एक कार्य कर लेते हैं तो यकीनन आपकी जो मनोकामना है वो शीघ्र पूरी होती है। दोस्तों, कहते हैं कि गणेश जी जाते जाते अपने भक्तों की सभी परेशानियों को हर लेते हैं और उनकी मनोकामनाओं को अवश्य ही पूरी करते हैं। साथ ही दोस्तों देखिए, गणेश जी कभी भी हमारे घर से विदा नहीं होते हैं, वो सिर्फ अपने माता पिता से मिलने के लिए जाते हैं। और जब वो गणेश जी का हम मतलब विदा करते हैं तो कभी भी खाली हाथ विदा नहीं करना चाहिए। उनको ये वस्तुएं अवश्य देनी चाहिए जिससे कि आपकी मनोकामना भी पूरी हो और गणेश जी की कृपा भी आपके ऊपर बनी रहे। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, गणेश विसर्जन करने से पहले गणेश जी का पूजन विधि विधान से अवश्य करना चाहिए। उनसे प्रार्थना अवश्य करना करनी चाहिए कि हे प्रभु, आप सदैव हमारे घर में स्थायी रूप से रिद्धि सिद्धि समेत वास करें और अपने माता-पिता से मिलकर जल्दी ही आप हमारे घर में लौट आएं। इस तरह से प्रार्थना अवश्य करनी चाहिए। और साथ ही देखिए, आपको एक छोटी सी मतलब पोटली बनानी है, लाल कपड़ा ले लें, उसमें आपको पंचमेवा रखनी है, साथ ही मोदक और थोड़ी सी हरी दुर्वा रखनी है, एक सुपारी रखें और अपनी श्रद्धा के अनुसार दक्षिणा रखें। ग्यारह इक्कीस रुपए जो भी आपकी श्रद्धा है वो अवश्य रखें। और साथ ही देखिए दोस्तों, आपको एक कार्य अवश्य करना है, जो भी आपकी मनोकामना है उसको आपको एक सफ़ेद कागज पर लाल पेन से अवश्य लिखना है। उसको फोल्ड कर लें और उसके ऊपर आपको स्वास्तिक बना लेना है लाल रोली से। और उसके बाद आपको सात बार कलावा लपेटना है अपनी मनोकामना बोलते हुए। इस कागज को आप भगवान मतलब गणेश जी के चरणों में अर्पित कर सकते हैं, या फिर जो आपने पोटली बनाई है, जो पंचमेवा और सुपारी वगैरह आपने रखी है, उसके अंदर भी आप रखकर गणेश जी के सीधे हाथ पर बांध सकते हैं। दोस्तों, इस तरह से गणेश जी का मतलब विदा करना चाहिए और उनसे प्रार्थना करनी चाहिए कि हे प्रभु, हमारी सभी परेशानियों को हर ले और हमारी जो मनोकामना है वो शीघ्र पूरी हो। इसके साथ ही दोस्तों, अपनी जो इच्छा है वो गणेश जी के कान में और मूसक राज के कान में अवश्य बोलनी चाहिए। दोस्तों, इस तरह से गणेश जी को हम विदा करते हैं तो यकीनन हमें गणेश जी की कृपा अवश्य ही प्राप्त होती है और इस दिन गणेश जी का पूजन अवश्य करें। साथ ही दोस्तों, गणेश जी के आगे धूप दीप जलाकर गणेश जी के किसी भी मंत्र का जाप अवश्य करें और उनसे सच्चे मन से प्रार्थना अवश्य करें। दोस्तों, गणेश जी कभी भी देखिए हमारे घर से विदा नहीं होते हैं, वो सिर्फ अपने माता-पिता से मिलने के लिए जाते हैं। तो आप इस तरह से गणेश जी का मतलब गणेश जी को विदा करें तो निश्चित ही आपकी सभी परेशानियों को विघ्नहर्ता हर लेंगे और आपकी जो इच्छा है वो अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें और कमेंट बॉक्स में ओम श्री गणेशाय नमः अवश्य लिखें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।